मेसान निर्वान रूपम विभम व्यापकम ब्रह्म वेदस्व रूपम निजम निर्गुणम निर्विकल्पम निरेहम चिदाकास माकास वासम भजेहम नमः पारवती पदिये हरा हरा कासी विश्वानाध्धाम के आज के इस भव्य लोकारपन का रिक्रम में मुख्य अथिति के रूप में पस्तित दुनिया के सबसे लोगप्रिय जन्नेता भारत के सुष्वी प्रधान मंत्री आदरिय सी नरिंद्र मोदी जी देश के कोने कोने से आज के समारों में अपना सानेद्य और आश्रिवात प्रदान करने के लिए हाँ पर पस्तित पोज्य संतजन प्रधेश की मानिय राज्यपाल सिमतियानंदी वैन पठेल जी भारती जन्ता पार्टी के राष्टिय अध्यक्स मानिय सी जगत प्रकास नड्डा जी प्रदेश सरकार में मेरे दोनों वरिष्ट सहयोगी उपमुख्य मंत्री सिकेशो परसाद मोर्य जी डॉक्टर दनेश सर्मा जी बारती जन्ता पार्टी के अमारे सभी पदादिकारी गण बिद्वजन और उपस्तित सभी भाहियो बेहनों आज बाबा विश्वनाद के अपार किरपा हम सब पर वरिस रही है मागंगा प्रफुलित है और कासी के कोटवाल बाबा भैरोनाद भी आलादित है पुझे संतों का अश्रिवाद प्रधान मंत्री जी की ओहेतुक औनकंपा उनकी पेड़ना उनका मार्क दरसन इस भब्य कासी विश्वनाद्धाम की रूप में न केवल कासी वास्यों के लिए बलकि हजारों वर्सों की प्रतिक्सा जब मागंगा इस धराद्धाम पर आई थी तो कहते है या तो हिमाले में भगमान सिव की जटाओं में उलज गई थी या कासी में मड़कनिका में उलज गई थी और इस उलजन को दूर किया है भारत माता के इस महान सपूत ने जिन्हें आज भारत के प्रधान मंत्री के रूप में भारत वास्यों के गौरों प्राप्त हुआ है और कासी वास्यों का सोभाग्य है कि उत्तर प्रधेश से प्रतिनिधी के रूप में कासी को ये सोभाग्य प्राप्त हुआ कि वह स्री नरेंदर मोदी जी को अपना सांसत की रूप में देश की संसत में भेजती है और इसलिए पूरी कासी पूरा भारतवासी देश और दुनिया में हर वह भारतवासी जो भारत और भारत ये संस्कृती भारत ये परंपरा भारत ये सब्विता कौनगामी है आज पर फुलित है आलादित है प्रदान मंतरी मोदी जी के परति बार बार उनका सुआगत करने के लिए उनका विनंदन करने के लिए पोज्य संत आला दित हैं उन्हें अपना अश्रिबात देने के लिए क्योंकि हजारों वर सों की ये तपस्या आज सार्तक होती भी दिखाई दे हम सब जानते हैं कासी बाबा विश्वनात का पावन धाम है लेकिन एक हजार वर्सों से जिन विप्रीद प्रस्तितियों का सामना कासी ने किया उन विप्रीद प्रस्तितियों का साकसी नकेवल कासी वासी बलकि हर भारत वासी रहा है ये दिपी सत्रसों सतत्तर से हसी के बीच में इंदौर की महारानी एल्या भाई होलकर जी ने इस छेत्र यहां पर बाबा विश्वनात की पुनरस्थापना में उस समय महती योगदान दिया था महाराजा रणजी सिंग्जी ने मंदिर को सौन मंडित करने में अपना योगदान दिया ग्वालियर की महारानी ने भी उस कालखंड में अपना योगदान दिया लेकिन भव्य सुरूप इस रूप में परिकल्पलित होगा या साकार होतावा दिखाई देगा आज पूजे संत जन अपनी आँखों से इन सब चीजों को देख रहे हैं साकसाथ अनभूती कर रहे हैं पूरे कासी वासी देश का विद्धत समाज इन सब बातों को अनभूती कर रहा है और सच्मुच इसके लिए हम सब सौभग्य सालिय हैं कि हमें ऐसे दूरदर्सी और यसोशी नित्रत्वक के सानिध्य में कारे करने उनके सानिध्य में आगे बढ़ने और भारती संस्कृती और भारती परंप्रा को आगे बढ़ने का एक सौभग्य प्राप्त हो रहा है आप अनुमान कर सकते हैं कासी में बाबा विश्वनात का इधाम, अयोध्या में इसी राम मंदिर के निर्माण की कारवाई, उसी इस रिंखला को एक नया सुरू प्रदान करता है, योग की परंपरा हो या कुम्ब को दुनिया की अमूर्त सांस्कृतिक धर्वर की रूप में मनिता देने का कारिक्रम, भारती संस्कृति के प्रती, भारत की सनातन मुल्यों, सब्वेता और संस्कृतिकों को बैस्विक मंच पर पनरस्थापित करने के प्रधान मंत्री मोदी जी के इसी अभियान का हिस्सा है, आज में सौसर पर, प्रधान मंत्री जी का, आप सब की और से, प्रदेश सरकार की से हिर्दे से स्वागत और अविनंदन करता हो और यह हम सब का सोभग्य है बाबा विश्वानाद धाम आज एक नए रूप में एक नए कलेवर की रूप में राश्टपिता महात्मा गांधी की उस पीड़ा को दूर करने का वे एक माध्यम बना है जो आज से सौ वर्स पहले राश्टपिता महात्मा गांधी ने इसी कासी में आकर के पीड़ा को ब्यक्त किया था यहां की गलियों तंग गलियों को देख करके यहां की गंदगी को देख करके गांधी जी के नाम पर बहुत सारे लोगों ने सत्ता प्राप्त की होगी लेकिन गांधी जी के उस सपने क साकार करने का कार ये कासी बाबा विश्वनात का धाम इस भब्य रूप में हो वह पहली बार हम सब को देखने को प्राप्त हो रहा है और स्वाभाईक रूप से ये कासी का विश्वनात धाम हम सब के लिए हमेशा इस बात को लेकर के कि वाराणा सी पुरपती पुरपतिम अवन धाम की प्रती निरंतर उस भक्ति भावना के साथ भसते रहें इस विश्वास के साथ मैं आज की सौसर पर आदर्णिय प्रधानमंत्री जी का माने राच्चेपाल महोदे का पूज संतों का राश्टिय ध्यक्जी का सभी यहां पर समागत अतिजियों का हिर्दे से स्व हागत और अब्रेंदन करता हो हार हार